Let us begin with the concept of speed and velocity. तो आइए बात करते हैं स्पीड के बारे में। स्पीड क्या है? दोनों ही टर्म स्पीड और वेलोसिटी जो है degree of fastness, degree of fastness of change in position, position को नापने के लिए प्रयोग किए जाते हैं कि कितना तेजी से पोजीशन में परिवर्तन हो रहा है। ठीक है, बस स्पीड जो है में डायरेक्शन नहीं होती है और वेलोसिटी में डायरेक्शन होती है। स्पीड का कनेक्शन डिस्टेंस ट्रेवल्ड से है, वेलोसिटी का डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल से है। तो स्पीड क्या है? The speed of an object of an object is defined as, as the distance moved by the object in unit time, unit time. तो स्पीड क्या हो जाएगा? Speed is equal to distance by time, time interval. मान लीजिए कोई वस्तु जो है पाँच सेकंड में बीस मीटर चल गई, तो एक सेकंड में कितना चलेगी? बीस मीटर बाई फाइव है ना पर second, that is equal to four metre पर सेकंड। ठीक है, तो उसकी स्पीड कितनी हो गई? Four metre पर सेकंड। पर यूनिट टाइम जो डिस्टेंस कोई वस्तु ट्रेवल करती है उसको हम स्पीड बोलते हैं। ठीक है, अगर स्पीड ज्यादा है तो तेज चलती हुई महसूस होगी, स्पीड कम है तो धीमे चलती हुई महसूस, महसूस होगी। इसी तेजीपन को नापने के लिए स्पीड का कॉन्सेप्ट लाया गया है। अब आइए वेलोसिटी के बारे में बात करते हैं। The velocity of an object is defined as the as the displacement of the object in unit time. So therefore velocity is equal to displacement by time interval. Time interval. अब अगर मान लीजिए कि पाँच सेकेंड में किसी वस्तु का डिस्प्लेसमेंट तीस मीटर के बराबर हुआ है तो एक सेकेंड में उसका डिस्प्लेसमेंट कितना होगा? Thirty metre by five second and that is equal to six metre per second. तो उसकी वेलोसिटी कितनी हो गई? सिक्स मीटर पर सेकेंड हो गई। ठीक है, आइए एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल, दो प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स लेकर के समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर मान लीजिए कि x is equal to zero metre है और हम मान लेते हैं t is equal to zero second है, मतलब यह पॉइंट ओरिजिन ऑफ टाइम भी है और ओरिजिन ऑफ पोजीशन भी है। यह t is equal to दो सेकेंड पर ये x is equal to ten metre पर वस्तु पहुँच जाती है। T is equal to four second पर वस्तु कहाँ चली जाती है? ट्वेंटी मीटर पर पहुँच जाती है। T is equal to six second पर वस्तु जो है थर्टी मीटर पोजीशन पर पहुँच जाती है। तो यह पॉइंट ए है, यह पॉइंट बी है, यह पॉइंट सी है। ठीक है, अब वस्तु की स्पीड मुझे निकालनी है, स्पीड और वेलोसिटी दोनों निकालनी है। ठीक है, तो speed is equal distance by time, तो डिस्टेंस कितना चला है, ओ से सी तक जाने में उसको छह सेकंड लगे और कितना मीटर चला है, distance travel thirty metre divided by six second, ठीक है ना, is equal to छः पच्चीस फाइव मीटर पर सेकेंड। और वेलोसिटी निकालने के लिए क्या करेंगे, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम इंटरवल करेंगे। तो ओ से सी तक डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, थर्टी मीटर, और टाइम इंटरवल कितना लगा, six second is equal to five metre per second from From O to C है ना? ओ से सी की तरफ वेलोसिटी की डायरेक्शन है, वस्तु इधर जा रही। तो आपने क्या है, मैग्नीट्यूड भी बताया और डायरेक्शन भी बताया, जबकि यहाँ पर आपने डायरेक्शन नहीं बताया क्योंकि इसमें डायरेक्शन की कोई जरूरत ही नहीं थी। हम देख रहे हैं कि स्पीड 5 मीटर पर सेकेंड और वेलोसिटी भी 5 मीटर पर सेकेंड है। यही कारण है कि ज़्यादातर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि स्पीड और वेलोसिटी क्या है, सेम है, लेकिन नहीं। आइए एक दूसरे उदाहरण में देखते हैं। यहाँ पर मान लीजिए कि x is equal to zero metre है और t is equal to zero second है, ठीक है। यहाँ पर ए पॉइंट पर t is equal to two second पर वस्तु पहुंच गई और यहाँ पर x is equal to ten metre है। यहाँ पर बी पॉइंट पर वस्तु जो है t is equal to four second पर पहुंच गई और यहाँ पर x is equal to twenty metre है। सी पॉइंट पर t is equal to six second पर पहुंच गई और यहाँ पर x is equal कितना है, थर्टी मीटर के बराबर है। और फिर वस्तु अपनी डायरेक्शन बदल दी, फिर बी पर वापस आ गई। बी पर वापस आई तो t is equal क्या हो जा रहा है, एट सेकेंड हो रहे हैं और पोजीशन कितना हो गया, ट्वेंटी मीटर के बराबर हो गया। तो अब स्पीड निकालिए, स्पीड ओ से कहाँ तक गई, सी, और सी से पुनः बी तक वापस आई, तो ये तीस मीटर और ये दस मीटर कितना हुआ, चालीस मीटर, है ना। और कितने सेकंड में, एट सेकंड में, है ना, आठ पच्चीस चालीस, five metre per second. Speed is still five metre per second. What about velocity? Velocity is equal to displacement. Displacement का क्या है, इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन से लेना देना है, उसका रास्ते से कुछ लेना देना होता नहीं है। तो जीरो से ट्वेंटी यानी ट्वेंटी मीटर हुआ, ठीक है, डिवाइडेड बाई डिवाइडेड बाई समय तो एट सेकेंड लगा है, तो this is equal to आठ दूना सोलह, आठ पच्चीस चालीस, two point five metre per second from O to from O to B, है ना, ओ से बी की तरफ, क्योंकि इनिशियल पोजीशन ओ है और फाइनल पोजीशन क्या है, बी है, तो निश्चित रूप से इधर से इधर गई होगी, तो इसी डायरेक्शन में वेलोसिटी रहा होगा। तो यहाँ पर देखिए, जैसे ही वस्तु ने स्ट्रेट लाइन में चलते हुए अपनी डायरेक्शन को बदला, स्पीड और वेलोसिटी में क्या हो गया, फर्क हो गया, न्यूमेरिकल वैल्यू क्या हो गया, फर्क हो गया। तो अंतर समझना चाहिए आपको, है ना। Let us talk about certain points of differences between speed and velocity, है ना। Points of points of difference between Speed and velocity. पहला पॉइंट ये है कि स्पीड जो है डायरेक्शनलेस है, डायरेक्शन लेस, और डायरेक्शनलेस जो होता है उसको स्केलर बोलते हैं। और वेलोसिटी क्या है? वेलोसिटी विथ डायरेक्शन है। क्या है? विथ डायरेक्शन, विथ डायरेक्शन है। तो ये क्या है? वेलोसिटी जो है वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी है, वेक्टर है, ठीक है। दूसरी बात, स्पीड का मैग्नीट्यूड जो होगा वो वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड से, वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड, ये मैग्नीट्यूड को से ग्रेटर देन होगा या बहुत हद से हद क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है, है ना, ओके। बराबर कब होगा? दोनों का मैग्नीट्यूड, स्पीड और वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड बराबर कब होगा? जब दोनों एक ही दिशा में चलें, बिना दिशा बदले, है ना। जब वस्तु जो है बिना दिशा बदले चलेगी तो उसके स्पीड का मैग्नीट्यूड और वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड क्या होगा? सेम होगा। लेकिन अगर दिशा में बदलाव हो गया तो स्पीड का मैग्नीट्यूड जो है ज्यादा होगा और वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कम होगा, ठीक है। Let us talk about the point number 3। Speed का जो है पाथ से लेना देना है, has to do with the path, whereas velocity has, velocity has, has nothing to do with the path, with the path. इसका मतलब केवल इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन से इसको मतलब होता है, उसका पाथ से कोई मतलब नहीं होता है। डिस्प्लेसमेंट जो है इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच के शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को बोलते हैं, और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस यूनिक होती है, ठीक है। तो इनमें ये अंतर है, पॉइंट ऑफ डिफरेंसेस हैं, ठीक है। तो हम लोगों ने समझ लिया कि what is speed and what is velocity, their definitions and differences हम लोग समझ गए। Let us try to understand the meaning of uniform motion.
Uniform motion किसे कहते हैं? अगर कोई वस्तु equal displacements equal interval of time में अगर करती है तो हम बोलते हैं कि वस्तु uniform motion कर रही है। तो if an object if an object undergoes equal displacements in equal interval of time, we see that that it is executing uniform motion. अब जैसे यहाँ पर एक वस्तु को अगर ले लिया जाए, यहाँ पर इसकी position x equal to zero metre है, किस समय पर? T is equal to zero second पर। T is equal to two second पर क्या हो गया? यह फाइव मीटर पोजीशन पर पहुँच गया। T is equal to four second पर क्या हुआ? यह x equal to ten metre पर पहुँच गया। T is equal to six second पर फिफ्टीन मीटर पर, T is equal to eight second पर ट्वेंटी मीटर पर पहुँच गया। ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना टाइम इंटरवल लग रहा है? दो second. T is equal zero से T is equal to second के बीच में टाइम इंटरवल दो सेकेंड का है और डिस्प्लेसमेंट कितना है? फाइव मीटर का। अब आइए t is equal four second से t is equal six second के बीच में जो है कितना टाइम इंटरवल है? टू सेकेंड का और डिस्प्लेसमेंट कितना है? Five metre. Ten metre position से फिफ्टीन मीटर पोजीशन पर पहुँच जा रही वस्तु, तो फाइव मीटर का डिस्प्लेसमेंट है। तो इस यात्रा के लिए अगर कहीं भी देखिए दो सेकेंड का अगर इंटरवल अगर आप ले लेते हैं तो डिस्प्लेसमेंट फाइव मीटर ही हो रहा है। तो ये फिट बैठता है uniform motion में, वो uniform motion के डेफिनेशन में फिट बैठता है। तो हम कह सकते हैं कि जो भी वस्तु जो है यहाँ पर मोशन कर रही है वो uniform motion कर रही है।
याद रखिए कि हमने टाइम इंटरवल दो सेकंड का रखा है, आप जितना इच्छा करें उतना टाइम इंटरवल रख लीजिए। तो यहाँ पर उतना ही टाइम इंटरवल लीजिए, वहाँ पर उतना ही टाइम इंटरवल लीजिए। अगर उन दोनों टाइम इंटरवल को अगर बराबर रखते हैं तो डिस्प्लेसमेंट भी अगर बराबर हुआ तो हम बोलेंगे कि कैसा मोशन हो रहा है, uniform motion हो रहा है। टाइम इंटरवल बहुत ही छोटे से बहुत ही बड़ा भी लिया जा सकता है, है ना। However small the time interval may be, if the displacements are equal in equal interval of times, then the motion is uniform motion. अब आइए बात करते हैं इक्वेशन ऑफ uniform motion के बारे में बात करते हैं। मान लीजिए कोई वस्तु straight line one dimensional motion कर रही है और उसका x इक्वल जीरो मतलब ओरिजिन ऑफ पोजीशन यहाँ पर है, और जब x equal x not हो रहा है तब हमने लिया समय मेजर करना चालू किया, तो ओरिजिन ऑफ टाइम यहाँ पर है जीरो सेकेंड। तो जब हम t equal zero ले रहे हैं तो वस्तु कितना डिस्प्लेस कर चुकी है ओरिजिन ऑफ पोजीशन से x not के बराबर ऑलरेडी डिस्प्लेस कर चुकी है, ठीक है। आइए अब हम लोग प्रोग्रेस करें इक्वेशन ऑफ uniform motion को बनाने के लिए। तो मान ले रहे हैं कि कोई वस्तु यूनिडायरेक्शनल मोशन कर रही है, मतलब पॉजिटिव एक्स एक्सिस के अलांग मोशन कर रही है। उसका जो ओरिजिन है, origin of position x is equal zero यहाँ पर लिया गया है, x is equal zero यहाँ पर लिया गया है, ठीक है। और जब समय टी इक्वल ज़ीरो लिया जा रहा है, ज़ीरो सेकंड लिया जा रहा है, यानी ओरिजिन ऑफ टाइम लिया जा रहा है, तो उस समय वो एक्स not displacement execute कर चुकी है। तो ये उदाहरण मैंने ऐसे ढंग सेलेक्ट किया है कि origin of time and origin of position are not the same. तो जब टी इक्वल ज़ीरो लिया जा रहा है तो इसका ऑलरेडी डिस्प्लेसमेंट कितना हो चुका है, एक्स not के बराबर हो चुका है, और ये कांस्टेंट वेलोसिटी चल रही है, uniform motion एग्जीक्यूट कर रही है वस्तु। तो टी समय में यहाँ पर जब यह पॉइंट पर है, इस पॉइंट पर है, टी समय में यहाँ से यहाँ तक चली गई, कितना डिस्प्लेसमेंट हो गया, v into T के बराबर डिस्प्लेसमेंट हो गया। ठीक है, v into T के बराबर उसका डिस्प्लेसमेंट हो गया। अब देखिए यहाँ पर नई पोजीशन जो है कितनी हो गई, एक्स टी के बराबर हो गई, नई पोजीशन एक्स टी के बराबर हो गई, यानी यहाँ से यहाँ तक गैप जो है वो एक्स टी है और यहाँ से यहाँ तक गैप जो है वह एक्स not के बराबर है। ठीक है, तो in terms of X naught और एक्स टी, ये पूरा जो है यहाँ से यहाँ तक है ना, एक्स इक्वल जीरो से x equal x T तक एक्स टी है गैप, और यहाँ से यहाँ तक एक्स इक्वल जीरो से x equal x not के बीच का गैप एक्स not है, तो एक्स not से एक्स टी के बीच में गैप कितना होगा, X T minus X naught हो जाएगा। ठीक है, लेकिन यह ऑलरेडी हम जानते हैं कि यह जो है वी टी के बराबर है, यानी टी इक्वल जीरो से टी इक्वल टी के बीच का गैप है। तो हमने क्या कर देना, दोनों एक ही चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो X T minus X naught is equal to क्या हो जाएगा, वी टी हो जाएगा। तो यहाँ पर X T is equal to X naught plus V T हो गया, this is equation number one. यही है इक्वेशन ऑफ uniform motion, है ना। This is this equation X T is equal to X naught plus V T is the equation of uniform motion. इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ ये है कि अगर इनिशियल पोजीशन मतलब टी इक्वल जीरो पर अगर पोजीशन मालूम हो, वस्तु की वेलोसिटी मालूम हो, तो किसी अन्य समय टी पर उसकी पोजीशन एक्स टी को हम इससे पता कर सकते हैं। ठीक है, एक उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए कि x naught is equal twenty metre है और वेलोसिटी क्या है, टेन मीटर पर सेकंड के बराबर है, और टी is equal to zero समय पर एक्स जो है ट्वेंटी मीटर के बराबर है, और हम चाह रहे हैं find the position of the object at T is equal to three second. तो for uniform motion X T position at the time T is equal to X naught plus V T के बराबर है। तो एक्स not already जो है, एक्स not मतलब पोजीशन है T is equal to zero, already twenty metre के बराबर है, वेलोसिटी टेन मीटर के बराबर है, टाइम क्या है थ्री मीटर के बराबर है, तो किस पोजीशन पर है वो तीन सेकेंड पर पचास मीटर पर है। ठीक है, तो किसकी मदद लिया गया, ये इसी इक्वेशन की मदद लिया गया। यहाँ पर हमने क्या किया, एक्स not की जो वैल्यू है वो सब्स्टिट्यूट किया, वी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया और टी की वैल्यू, टी की वैल्यू थ्री सब्स्टिट्यूट किया, तो तीन सेकंड बाद उसकी पोजीशन क्या होगी वो हमको पता चल गई।
अब आइए uniform motion के ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के बारे में बात करते हैं। हम सब कुछ वन डायमेंशनल मोशन से ही लेने की कोशिश कर रहे हैं। तो टी इक्वल टू जीरो पर एक्स इक्वल टू जीरो मैंने ले लिया है, मतलब ओरिजिन ऑफ पोजीशन और ओरिजिन ऑफ टाइम क्या कर दिया है, सेम कर दिया है। ठीक है, टी इक्वल टू दस सेकेंड पर वस्तु कहाँ है, दस मीटर पर है। टी इक्वल टू बीस सेकेंड पर वस्तु कहाँ है, बीस मीटर पर है। टी इक्वल टू तीस सेकेंड पर तीस मीटर पर है। टी इक्वल टू फोर्टी सेकेंड पर जो है पोजीशन क्या है, फोर्टी मीटर पर है। ठीक है, अब हमारे पास दो वेरिएबल हैं, एक है पोजीशन और दूसरा है क्या है, टाइम। तो पोजीशन और टाइम के बीच में अगर ग्राफ खींचा जाए तो वो ग्राफ कैसा आएगा, वो ग्राफ कुछ तरह इस तरह से आएगा। ठीक है, पोजीशन टाइम ग्राफ इस तरीके से आएगा। एक्स एक्सिस पर हमने जो है टाइम लिया है और वाई एक्सिस पर हमने क्या लिया, पोजीशन लिया है। तो टी is equal to zero पर एक्स is equal to zero है, टी is equal to दस सेकेंड पर x is equal to ten metre के बराबर है, T is equal to twenty second पर x is equal to twenty metre के बराबर है, T is equal to thirty second पर x is equal to thirty metre के बराबर है। इस तरीके से डिफरेंट पॉइंट्स को हमने प्लॉट किया और मिलाया तो स्ट्रेट लाइन आया। तो देखिए, एक वस्तु अगर uniform motion अगर एग्जीक्यूट कर रही है तो उसका पोजीशन टाइम ग्राफ क्या आएगा, स्ट्रेट लाइन आएगा। तो किसी भी वस्तु का अगर पोजीशन टाइम ग्राफ अगर स्ट्रेट लाइन आता है भैया, तो आप आँख बंद करके कह दीजिए कि यह एक uniform motion एग्जीक्यूट कर रहा है, है ना। हमने जो उदाहरण लिया वो uniform motion का ही लिया है और उसका ग्राफ ये ऐसे आ रहा है। दूसरी जादुई बात इसमें ये है कि यह जो एक्स पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंगल बना रहा है, क्या वेला पोजीशन टाइम ग्राफ, इसको एक्स टी ग्राफ भी बोलते हैं। एक्स टी ग्राफ क्यों बोलते हैं? क्योंकि एक्स मतलब पोजीशन और टी मतलब टाइम। एक्स टी ग्राफ जो है, जो पॉजिटिव एक्स एक्सिस से जितना एंगल बना रहा है उसका tan theta ले लीजिए, तो उसी को हम बोलते हैं slope of the X T graph. ठीक है ना। तो अगर ये थीटा है, यहाँ पर अगर ये ट्रायंगल अगर कंस्ट्रक्ट अगर किया गया है, अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा हो जाएगा, तो tan theta is equal क्या हो जाएगा, बी सी बाई ए सी हो जाएगा। तो बी सी, बी सी कितना है, ए वाला पॉइंट दस सेकेंड है और ये क्या है, आम, तीन सेकेंड है, और यहाँ पर दस मीटर है और यहाँ पर आने पर जो है तीस मीटर हो गया। तो डिस्प्लेसमेंट बी सी कितने के बराबर हुआ, दस से तीस पर चला गया, तो तीस माइनस दस, thirty minus ten is equal to twenty metre. और टाइम इंटरवल भी कितना बीता, thirty minus ten is equal to twenty second, that is equal to one metre per second. अच्छा, इस वस्तु की वेलोसिटी कितनी थी, हर, हर दस सेकेंड में दस मीटर चल रहा है तो एक सेकेंड में एक मीटर के बराबर चलेगा। ठीक है, तो velocity of the object executing uniform motion for which the X T graph is drawn is equal to one metre. तो कंक्लूजन क्या निकला, कंक्लूजन एक बहुत ही बेहतरीन चीज निकली, the slope of position time graph gives us the velocity of the object.
है ना? वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट देता है। अगर पोजीशन टाइम ग्राफ अगर खींच दिया जाए और उसका स्लोप निकाल लिया जाए, स्लोप मतलब जितना पॉजिटिव एक्स एक्सिस एंगल बना रहा है उसका tan थीटा निकाल लिया जाए तो उससे इसकी वेलोसिटी पता चल जाएगी। अब यहाँ पर देखिए मैंने दो दो जो है पोजीशन टाइम ग्राफ खींच दिया हाइपोथेटिकली। मान लीजिए एक तो हमने डेटा लिया था और दूसरा जो है वस्तु के लिए हमने ऐसे खींच दिया। दूसरी वस्तु जो मोशन कर रही है वो उसके लिए पोजीशन टाइम ग्राफ ये है। किसका स्लोप ज़्यादा है, पहले वाले का नीले रंग वाले का कि लाल रंग वाले का? निश्चित रूप से ये एंगल जो बन रहा है ये ज़्यादा है और ये एंगल क्या है, कम है। तो मान लीजिए थर्टी डिग्री और ये सिक्सटी डिग्री है तो टेन थर्टी डिग्री इक्वल क्या होता है, one by square root of three होता है। और टेन सिक्सटी डिग्री कितना होता है, स्क्वायर रूट ऑफ थ्री के बराबर होता है। तो लाल वाला जो है जिस वस्तु के लिए पोजीशन टाइम ग्राफ खींचा गया है उसका स्लोप ज़्यादा है और जिसके लिए नीले वाला खींचा गया उसका स्लोप क्या है, कम है। तो स्लोप ही रिप्रेजेंट करता है वेलोसिटी। अगर पोजीशन टाइम ग्राफ का अगर स्लोप निकाल लिया जाए तो वो वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करता है। तो velocity of the object number two is more as compare to the velocity of the object number one. तो slope of the well slope of the position time graph represents velocity. तो अगर दो वस्तुओं के लिए अगर पोजीशन टाइम ग्राफ अगर खींचा गया है तो केवल ग्राफ को देख करके ही हम क्या पता कर सकते हैं कौन ज़्यादा तेज चल रहा है, कौन धीमे चल रहा है। ठीक है, अब आइए वेलोसिटी टाइम ग्राफ के बारे में बात करें। जो वस्तु हमारी जो चल रही थी, अगर मान लीजिए कि कोई वस्तु ऐसी है जिसकी velocity uniform velocity 15 metre per second ले लिया जाए और 15 मीटर पर सेकेंड ले लिया तो t is equal to zero पर 15 metre per second, t is equal to 5 second पर 15 metre per second, t is equal to 10 second पर 15 मीटर पर सेकेंड। एक्स एक्सिस पर हमने टाइम लिया, वाई एक्सिस पर वेलोसिटी लिया और ये ग्राफ जो है ये देखिए वेलोसिटी टाइम ग्राफ ये ऐसे स्ट्रेट लाइन आ रहा है। तो अगर कोई वस्तु अगर uniform motion एग्जीक्यूट कर रही है तो उसका जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ आएगा वो टाइम एक्सिस के पैरेलल आएगा। ठीक है, तो और पोजीशन टाइम ग्राफ कैसे आएगा, पैरेलल नहीं आएगा, कुछ एंगल बनाते हुए आएगा। Now you see यहाँ पर अगर मान लीजिए टी इक्वल फाइव सेकेंड से लेकर के t equal twenty five second तक के बीच की यात्रा का अध्ययन किया जाए तो 15 मीटर पर सेकेंड के रफ्तार से वो जा रही है।
T is equal to G five second पर उसकी वेलोसिटी फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड है टेन सेकेंड पर भी फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड है ट्वेंटी सेकेंड पर भी फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड है ट्वेंटी फाइव पर भी जो है फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड है, ठीक है ना? तो हमने क्या किया, इसका वेलोसिटी हम हम ये जानना चाहते हैं कि ये t equal to five second से लेकर के t equal twenty five second के बीच में कितना डिस्प्लेस हो गई। तो displacement is equal to velocity into time interval velocity 15 metre per second है और टाइम इंटरवल कितना है? 20 सेकेंड के बराबर है, ठीक है? तो जस्ट दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए 15 metre per second into twenty second तो that happens to be equal to 300 metre ठीक है? अच्छा यहाँ पर t is equal to five second और t is equal to twenty five second के बीच में जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, उसके नीचे का अगर एरिया अगर निकाल लिया जाए तो उससे क्या मिलेगा? उससे देखिए area below velocity time graph from t equal to five second to t is equal to twenty five second तो A D A D into D C हो जाएगा तो A D equal fifteen metre per second है, यहाँ से यहाँ तक फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड है, और यहाँ से यहाँ तक ट्वेंटी फाइव में से ये ट्वेंटी फाइव है और ये फाइव है तो यहाँ से यहाँ तक फाइव है, यहाँ से यहाँ तक ट्वेंटी फाइव है तो यहाँ से यहाँ तक जो है twenty five minus five that is equal twenty second हो जाएगा तो मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हंड्रेड मीटर के बराबर आएगा। और थ्री हंड्रेड क्या है? ये displacement during that interval of time है। तो कंक्लूजन क्या निकल करके आ रहा है? The area below velocity time graph gives us the displacement of the object in the in between the two times concern अब आइए नॉन uniform motion का अर्थ समझते हैं। Non uniform motion non uniform motion का मतलब यह है कि अगर कोई वस्तु इक्वल इंटरवल ऑफ़ टाइम में अनइक्वल डिस्प्लेसमेंट से एग्जीक्यूट कर रही है या अनइक्वल टाइम इंटरवल्स में इक्वल डिस्प्लेसमेंट से एग्जीक्यूट कर रही है तो हम बोलेंगे कि वो वस्तु क्या कर रही है? नॉन uniform motion कर रही है। Time interval non uniform time interval same है तो डिस्प्लेसमेंट्स अलग अलग है। और डिस्प्लेसमेंट सेम है तो टाइम इंटरवल्स क्या है? सेम है। ठीक है? तो इस केस में जो है हम नॉन uniform motion इस तरह के मोशन को हम बोलते हैं नॉन uniform motion. और हमारे जीवन में ज़्यादातर नॉन uniform motion ही होता है, ठीक है ना? एक एग्जाम्पल अगर नॉन uniform motion को अगर ले लिया जाए, एक एग्जाम्पल तो a freely falling object under gravity, है ना, is an example, one of the best example of non uniform motion is a falling object under the influence of gravity, ठीक है? ओके, तो हम लोगों ने जो है uniform motion को डिस्क्राइब करने का तरीका, ग्राफिकल तरीका भी सीख लिया, फार्मूला टाइप में भी हम लोगों ने उसका फार्मूला भी निकाल लिया। लेकिन अगर मान लीजिए नॉन uniform motion अगर है तो उसको कैसे डिस्क्राइब करेंगे, है ना?
Non uniform motion का मतलब है कि वेलोसिटी या स्पीड अलग अलग टाइम पर अलग अलग होना। तो how to describe, तो अब हम इसी मुद्दे पर टच करेंगे और असली फिजिक्स यहाँ से आपकी स्टार्ट होती है। Description of non uniform motion. तो इसको दो आइडियाज से हम डिस्क्राइब करेंगे। पहला आइडिया है by the concept of average, क्या स्पीड एंड एवरेज वेलोसिटी, और by the concept of instantaneous speed and instantaneous velocity. ठीक है, तो अगले टर्न पर थोड़ा सा मैं the concept of average speed और एवरेज वेलोसिटी पढ़ाऊंगा। उसके बाद इंस्टेंटेनियस स्पीड और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी पढ़ाने के पहले थोड़ा कैलकुलस पढ़ाना पड़ेगा, थोड़ा आपको धैर्य रखना पड़ेगा। इसके बाद जो है यहाँ पर इस टॉपिक को पढ़ाने के बाद हम थोड़ा सा कैलकुलस पढ़ाएंगे अगले टर्म पर। और प्लीज़ बी अलर्ट, अगर वो चीज़ अगर आपको नहीं आती है तो आपको कुछ नहीं आता है फिजिक्स में। तो limit, continuity, differentiability, integration, differentiation, integration, है ना, ये चीज़ें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। ठीक है, होमवर्क आपको क्या दिया जा रहा है? Find out the definition of a function. Find out the definition of a function, meaning of a function. Function का क्या अर्थ है, मैथमेटिकल अर्थ क्या है, सोशल अर्थ नहीं पूछा जा रहा, mathematical meaning of a function, इसको खोज करके रखे रहिएगा।